अब शेकी बकार्ना बंद करो और तुझ सोचो उसके आने थे पहले योही तो दिक्कत है बेगम सोचू किस पुरो यो तो मुझे दिखता ही नहीं जाओ सोचू यार एक जुगार क्या भी गड़ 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 मेरी बच्ची कहा कहा चली गएती तुझ मैं तुझे कितना खोज रहा था तो ठीक तो है ना बेटा आजो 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 अंदर बेटो आजो अजो अजो अरे भाई बेगम पानी लाओ कुल्फी लाओ मेरा बच्चा आ गया अरे मेरी राज दुलारी तुम कहां चली गई थी मैं तुम्हें कब से ढूंड रहा था उस जिन ने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं कुछ किया तो नहीं अरे कुल्फी ले बैटा तुरी मन पसंद कुल्फी और तेरा दोस्त कहां है उसके लिए भी कुल्फी है क्या नाम दोस्त का अच्छा सुन हमें ना तेरी दोस्ते कोई शिकायत नहीं है तुम्हें कोई खेलो मज़े करो ठीक है है मुझे माफ कीजिए चाचा चाचे मेरी वज़े से आप दोनों को इतनी तकलिफ जेड़ी पड़ी अरे नहीं नहीं बेटा इसमें तेरी कोई गलती नहीं है वो तो हमा हमारी ही गलती थी हमें इतनी शक्ति क practice नहीं आना चाएने था इसके साथ क्या नाम है उसका वो वैसे भी दो चार दिन में हमें पता ही चल जाता कि वो कौन है कहां से आया है क्या नामे बेटा वेशे उसका है? उससे मिलबा तो ज़रा उसे पता नहीं है चाचा बती जी का रिष्टा मैं उसे बताऊंगा हम दोनों के बीच में कितना प्यार है क्यों बेगा हूँ? वो भी रह सकता है उमारे साथ सच चत अजी? हाँ लेकिन अब वो हमारे साथ नहीं रही है क्यों? क्या हुआ? क्योंकि मैंने उसे दोस्ती तोड़ दी अब तक तो वो अपने शहर शाबान चला गया होगा सत्या नाश ठगा दिया उसे अरे मनूस को ये की वो जिन था उसे क्या कुछ नहीं करवा सकते थे हम अच्छा तुझे वो मिला कहा था बेटा नाम क्या है उसका शीदीन? उसका नाम परहाद है वो शाबान से आया है जहां जाने के लिए जादू ही दर्वाजा खोला परता है और वो अपने घर वापिस जाने का दर्वाजा खोली नहीं पा रहे है कोई बात नहीं बेटा बस तु कुल्फी खा और अगर तेरा सक्चा दोस्त है तो वो तुझे मिलने एक दिन जरूर आएगा और तू भी तो उसे ढूनने के लिए नदी किनारे जा सकती है ना जहां तुझे वो मिला था हो सकता है वो वहीं हो और गया ही ना हो बेगाम अब बताओगी भी कि मुश्कुराती ही रहोगी दुलन तो तुम हमेशा बनी रहती हो क्या बोलोगी तुम कुछ बोलो मेरी छोटी बहन तबसुन उस पे भी एक जिनाशिक हो गया था मैंने तुमें बताया नहीं क्योंकि तुम तो कभी यकीन ही नहीं करते हो बड़ा एक ख़बीज जिन था मेरी बहन को इतना परेशान किया उसने एक पीर बाबा है अरे वो कलियर वाले हैं बस उन्होंने एक तावीज दिया था और उससे जिन खाबू में कर लिया आज तक उन्होंने कई जिनों को गिरफ्त में लिया है बस तुम एक काम करो या तो उनसे मिलाओ या उनको यहां ले आओ वो इस जिनको पैद करने में हमारी जरूर मदद करेंगे बस हमें यह यकीन दिलाना होगा उन्हें कि उसने कि हमारी प्यारी सी शिरीन को बोली बाली सी शिरीन को अपने कैद में कर रखा है और हमें बोली बाली शिरीन को यह यकीन दिलाना है कि हमें उसके दोस्स से कोई शिकायत नहीं है उल्टा हम तो उसको पाल मिलेंगे बड़ी मौहपत से बड़ी मौहपत से उसकी सारी खौईशे पूरी कर देंगे और या फिर वो हमारी देखो ये कहानी है सब को सुनानी आस्मा से आया एक प्यारा साजीनी देखो ये कहानी है सब को सुनानी आस्मा से आया एक प्यारा साजीनी जादू ये पिटारा है सब का दोलारा शेरीन ने पुकारा तो दड़ा चला आया है दोसती इनकी बेमिसाल शेरीन फरहाद, शेरीन फरहाद है दोसती इनकी बेमिसाल शेरीन फरहाद, शेरीन फरहाद you and I